Covaxin की सप्लाई अब Delhi को बंद है और मुझे नहीं पता बाकी राज्यों को कितनी की जा रही है, पर Delhi को तो उन्होंने लिख के दे दिया है कि हम आपको वैक्सीन नहीं दे सकते हैं क्योंकि हमें सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से वैक्सीन देनी है और हम आपको सप्लाई नहीं दे सकते। हमने सड़सठ लाख वैक्सीन उनसे मांगी थी। तो इस चीज़ से, इस चिट्ठी से एक बात साफ है कि केंद्र सरकार ही तय कर रही है कि कहाँ कितनी वैक्सीन जाएगी, कितनी वैक्सीन देश के लोगों को लगेगी, कितनी वैक्सीन केंद्र सरकार एक्सपोर्ट करेगी, देश विदेशों में बेचेगी, ये केंद्र सरकार तय कर रही है। जब केंद्र सरकार तय कर रही है तो फिर ये जिम्मेदारी लेनी चाहिए केंद्र सरकार को कि अगर वैक्सीन साढ़े छह करोड़ वैक्सीन एक्सपोर्ट नहीं की गई होती तो Delhi और मुंबई के एक-एक आदमी को दो-दो बार डबल डोज लग चुकी होती अब तक वैक्सीन की। ये जिम्मेदारी भी केंद्र सरकार को लेनी चाहिए। आज Covaxin की सप्लाई तो उन्होंने मना कर ही दिया। हमारे पास में जितने भी रिजर्व था, जितना भी स्टॉक आया था वो खत्म हो गया है और हमारे पास इस वक्त कोविशील्ड के जितने सेंटर्स थे वो चल रहे हैं, लेकिन Covaxin के सेंटर्स हमें बंद करने पड़े हैं। सत्रह स्कूलों में करीब सौ से ज़्यादा सेंटर्स हमको बंद करने पड़े हैं Covaxin के।